PUBG Mobile को अगले महीने एक नया अपडेट मिलने वाला है। Tencent Games ने पुष्टि की है कि नया PUBG Mobile update version 0.18.0 के साथ सात मई को रोल आउट होगा। लोकप्रिय battle royale game को इस नए अपडेट में नए features मिलेंगे और यदि पिछली रिपोर्ट्स को सच माना जाए तो आगामी अपडेट PUBG Mobile में कुछ बड़े बदलाव भी लेकर आएगा। हाल ही में एक लीक में बताया गया था कि PUBG Mobile 0.18.0 update में Miramar map का एक नया वर्जन शामिल होगा, जिसे Miramar 2.0 बोला जाएगा। साथ ही एक Safety Scramble Mode और Jungle Adventure Guide Mode भी जोड़ा जाएगा। PUBG Mobile 0.18.0 update release date features. PUBG Mobile team ने Twitter पर घोषणा की है कि नया अपडेट 7 मई को जारी किया जाएगा। PUBG Mobile 0.18.0 में कई नए features, मोड और साथ ही एक नया अपग्रेडेड मैप भी जोड़ा जा सकता है। पोस्ट में साझा किए गए एक वीडियो में हम एक कार की गड़गड़ाहट सुन सकते हैं, जो एक नए गोल्डन मिराडो हो सकती है। वीडियो में एक वेंडिंग मशीन भी दिखाई देती है। इन वेंडिंग मशीनों को नए Miramar 2.0 मैप में रखा जा सकता है और खबर है कि इन मशीनों में पेनकिलर्स और एनर्जी ड्रिंक्स मिलेगी। कार और वेंडिंग मशीन के अलावा वीडियो में कोई अन्य जानकारी नहीं दी गई है। आगामी PUBG Mobile 0.18.0 update का बीटा वर्जन पहले ही जारी किया जा चुका है और इसमें नए Safety Scramble Mode और Jungle Adventure Guide Mode जैसे फीचर पहले से मौजूद हैं। बीटा से पता चलता है कि Miramar 2.0 मैप में एक रेसिंग रैम, एक नई गोल्डन मिराडो कार, नक्शे के अंदर नई वेंडिंग मशीनें और वाटर सिटी नाम का एक नया एरिया मिलेगा। PUBG Mobile बीटा से यह भी पता चलता है कि आगामी नए मोड्स में एक मोड पीसी वर्जन में शामिल मोड की तरह होगा, जिसमें मैप में एक आउटर सर्कल के साथ एक नीले रंग का इनर सर्कल भी होगा। खिलाड़ियों को इस नीले क्षेत्र के बाहर लेकिन बाहरी सर्कल के अंदर रहना होगा। Safety Scramble Mode को एक नया एवरग्राउंड मोड बताया गया है, लेकिन नए Jungle Adventure Guide Mode की जानकारी अभी बाहर नहीं आ पाई है। अन्य अपेक्षित बदलावों में विन 94 बंदूक के लिए एक नया स्कोप स्पोर्ट, नया ट्रेनिंग मोड और एक नई रिजल्ट स्क्रीन शामिल हो सकते हैं। डाउनलोड करना होता है। अब यह गेम मोबाइल यूजर्स को इस फोर्टनाइट को एपिक गेम्स की आधिकारिक वेबसाइट के जरिए डाउनलोड करना होता है। अब यह गेम मोबाइल के लिए लॉन्च होने के 18 महीने बाद गूगल प्ले स्टोर पर उपलब्ध हो गया है। लॉन्च के समय यह गेम गूगल प्ले स्टोर में उपलब्ध क्यों नहीं हुआ, इसके पीछे का कारण था कि मूल रूप से एपिक गेम्स नहीं चाहती थी कि गूगल फोर्टनाइट की कमाई का हिस्सा ले। बता दें कि गूगल अपने एंड्रॉयड प्ले स्टोर में मौजूद एंड्रॉयड ऐप्स द्वारा की गई कमाई का एक लेती है। फोर्टनाइट गेम 20 अप्रैल को गूगल प्ले स्टोर पर लिस्ट हो गया था और इसे मुफ्त में डाउनलोड किया जा सकता है। यह गेम 107 एमबी के शुरुआती डाउनलोड साइज के साथ आता है, लेकिन इंस्टॉल करने के बाद गेम के अंदर सात दशमलव चार जीबी साइज की फाइलें डाउनलोड होती है। इसके अलावा यदि आप इस गेम को एपिक यानी सबसे अधिक क्वालिटी के ग्राफिक्स में खेलना चाहते हैं तो गेम में अलग से एचडी ग्राफिक्स डाउनलोड होते हैं। पॉलीगॉन की एक रिपोर्ट के अनुसार एपिक गेम्स ने एक बयान साझा करते हुए बताया कि आखिरकार उसने फोर्टनाइट को गूगल प्ले स्टोर पर रिलीज करने का फैसला क्यों लिया। कंपनी का कहना है कि गेम को गूगल प्ले स्टोर पर लिस्ट करना इसलिए अनिवार्य हो गया क्योंकि गूगल थर्ड पार्टी डाउनलोड को मालवेयर के रूप में चिन्हित करता है और यूजर्स को ऐप की प्रामाणिकता पर संदेह करने के लिए कहता है। गूगल अपने प्ले स्टोर पर ऐप्स डालने के लिए डेवलपर्स से 30% का कमीशन लेती है। पिछले साल एपिक गेम्स ने गूगल को फोर्टनाइट को इस 30% कमीशन के नियम से हटाने की सिफारिश की थी, लेकिन ऐसा प्रतीत होता है कि गूगल ने इस सिफारिश को अस्वीकार कर।
जबरदस्त रेसिंग गेम को एक्सबॉक्स के लिए घोषित किया गया था और पिछले साल अप्रैल से फॉर्ज़ा स्ट्रीट विंडोज पीसी के लिए माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पर मुफ्त में उपलब्ध है। फॉर्ज़ा स्ट्रीट को गूगल प्ले स्टोर और सैमसंग गैलेक्सी स्टोर पर प्री रजिस्ट्रेशन के लिए उपलब्ध है, लेकिन आईओएस यूजर्स के पास यह विकल्प नहीं है। गेम के डेवलपर टर्न टेन स्टूडियोज ने कहा है कि जो यूजर्स इस गेम को, को रिलीज के पहले महीने यानी पाँच मई से पाँच जून तक खेलेंगे, उन्हें फोर्ज़ा स्ट्रीट फाउंडर पैक मुफ्त मिलेगा। फाउंडर पैक में ट्वेंटी सेवनटीन फोर्ड जीटी के साथ साथ इन गेम क्रेडिट और गोल्ड भी शामिल होंगे, जिसे प्लेयर्स गेम के अंदर मैसेज सेंटर में देख सकेंगे। वेबसाइट पर किए गए पोस्ट में डेवलपर ने यह भी कहा है कि प्लेयर्स अपने कलेक्शन को अभी से शुरू करने के लिए अपने विंडोज टेन डेस्कटॉप या लैपटॉप पर फॉर्ज़ा स्ट्रीट खेलना शुरू कर सकते हैं। इसके बाद जब गेम एंड्रॉइड और आईओएस डिवाइस के लिए रिलीज होता है तो प्लेयर्स विंडोज दस डेस्कटॉप या लैपटॉप पर साइन इन कर सारी प्रगति को फोन में ट्रांसफर कर सकते हैं। याद दिला दें, फोन में भी आपको उसी एक्सबॉक्स लाइव आईडी का उपयोग करना होगा जिसे विंडोज में इस्तेमाल किया था। फॉर्ज़ा स्ट्रीट विंडोज दस पर फ्री टू प्ले यानी खेलने के लिए बिल्कुल मुफ्त है, लेकिन टर्न दस स्टूडियो ने यह जानकारी नहीं दी है कि यह मोबाइल डिवाइसों के लिए भी मुफ्त होगा या नहीं। हालांकि अधिक संभावना इसके मोबाइल डिवाइस पर भी मुफ्त होने की है। फोर्ज़ा स्ट्रीट अप्रैल दो हज़ार उन्नीस से माइक्रोसॉफ्ट स्टोर और इस साल फरवरी से गूगल प्ले स्टोर और सैमसंग गैलेक्सी स्टोर पर प्री रजिस्ट्रेशन के लिए उपलब्ध है। भले ही आईओएस यूजर्स के पास प्री रजिस्टर करने का विकल्प नहीं है, लेकिन उनके लिए भी एंड्रॉइड यूजर्स की तरह यह गेम पाँच मई से खेलने के लिए उपलब्ध हो जाएगा।